नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Manoj Kumar और आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं किसी भी table को किस तरह से modify करते हैं। जैसे कि मेरे पास यहाँ पे कुछ डेटा है, यहाँ पे दिया हुआ, अगर मैं इसको table के रूप में कन्वर्ट करता हूं तो देखिए किस तरह से कन्वर्ट करेंगे। अगर आप यहाँ पे एरो पे क्लिक करोगे, देखिए अभी कुछ भी नहीं आ रहा है, ठीक है। मैं यहाँ पे जस्ट क्लिक कर रहा हूँ कर्सर पे और प्रेस कर रहा हूँ कंट्रोल टी, ठीक है। जैसे ही आप कंट्रोल टी प्रेस करेंगे तो देखिए सभी रेंज का जो है डेटा आपका ऑटोमेटिक जो है सेलेक्टेड हो गया है। और यहाँ से एक पॉपअप विंडोज आया और ये पूछ रहा है create table में आ, क्या आपके पास हेडर है, तो यहाँ पे मेरे पास है ऑलरेडी हेडर, तो मैं यहाँ पे क्लिक ही रखता हूँ और इसको कर देता हूँ ओके। तो अभी देखिए क्या हो गया कि मतलब ये सारा डेटा जो भी था वो एक table के रूप में कन्वर्ट हो चुका है, ठीक है। अगर आप यहाँ पे अभी एरो पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे एक table वन करके जो है आपको दिखाई दे रहा है और ये आपका जो है table सेलेक्टेड हो चुका है, ठीक है। अभी मेरा क्या डिमांड है कि ये जो table है इसका रेंज को मैं कम करूं या ज़्यादा करूं, ठीक है। तो मैं सपोज मैं इसका रेंज जो है थोड़ा कम करना चाहता हूं, ठीक है। अभी जब आप table वन जैसे ही सेलेक्ट करेंगे तो ये पूरा डेटा जो है सेलेक्ट हो जा रहा है। मैं चाहता हूं कि इस table का रेंज को कम करके बस ये थ्री कॉलम ही ये table के अंदर हो, ठीक है। तो इसका जो रेंज है वो किस तरह से हम लोग घटाएंगे बढ़ाएंगे, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जस्ट आप क्लिक करो यहाँ पे table के अंदर कहीं भी, आप जैसे ही क्लिक करते हो तो आपके सामने जो है एक डिजाइन टैब जो है ये एक्टिव हो जाता है। आप डिजाइन टैब में जाइए, ठीक है। डिजाइन टैब में जाने के बाद जो यहाँ एक ऑप्शन आता है आपके पास Resize Table, ओके। तो जब आप Resize Table पे क्लिक करेंगे, ठीक है, तो आपके पास क्या होगा, तो आपका जो table जो सिलेक्शन रेंज था वो ऑटोमेटिक जो है यहाँ पे आ गया, ठीक है। अभी आप जो है अपने अनुसार जो भी डेटा रखना है table के अंदर, इसको अगर नहीं चाहिए तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। और मुझे आपको ये थ्री डेटा चाहिए, ये थ्री कॉलम ही चाहिए, रो कॉलम चाहिए तो आप थ्री ही सेलेक्ट करो और इसको कर दो ये ओके, ठीक है। तो अब देखिए क्या होगा इसका कमाल। इसका कमाल यही है कि आप जब इस पे क्लिक करोगे, देखिए table वन था जो कि पहले पूरा डेटा सेलेक्ट कर रहा था, अभी देखिए यहाँ पे जो है आपको ओनली जो है थ्री कॉलम को जो सेलेक्ट कर रहा है और लास्ट वाला क्या कर रहा है ये छोड़ दिया है, ठीक है। तो इस तरह से जो हम लोग table को जो है modify करेंगे। अभी और भी चाहिए, सपोज मुझे ये नहीं चाहिए, बस इतना ही चाहिए, ठीक है, table के अंदर, तो आप वो भी कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या कर, जैसे आप देखिए यहाँ पे आप क्लिक कर रहे हो तो डिजाइन टैब जो है नहीं आ रहा है, आप यहाँ पे भी क्लिक करोगे तो डिजाइन टैब जो है नहीं आएगा। जब आप table के अंदर जो आपका table है उसके अंदर क्लिक करते हो तभी जो है आपका ये डिजाइन टैब एक्टिव होगा, ठीक है। आप जैसे ही एक्टिव हुआ तो आप इस पे जाइए और यहाँ से ऑप्शन आता है Resize Table, ओके। तो Resize Table जैसे ही आया तो आप यहाँ पे सेलेक्ट करके आपको जितना भी है आपका रेंज इतना ही चाहिए, आप इतना ही सेलेक्ट कर लो, इसको कर दीजिए ओके। तो देखिए आपका जो है table का जो रेंज जो है वो modify होके उसके अनुसार आ गया। आपका जितना भी सिलेक्शन था उतना ही जो है table के अंदर आ रहा है।
तो आपने क्या सीखा इस वीडियो में कि मतलब आप किसी भी table को किस तरह से modify करते हो, ठीक है, वो मैंने इस table में बताया है, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि मेरा इस table को डिलीट करना तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो डाला हुआ है, ठीक है, वो आप जो है आपको एंड स्क्रीन में मिल जाएगा वो वीडियो, तो वहां से आप जो है table को डिलीट करने के बारे में भी आप जान सकते हो, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, और मिलते हैं कुछ न्यू आइडिया न्यू ट्रिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।